So welcome to Tarun IAS, my name is Rohit Kumar. आज हम बात करेंगे 25 नवंबर 2022 के The Hindu के एडिटोरियल्स की चर्चा करेंगे। दो सबसे प्रमुख एडिटोरियल्स हैं और एक तो यूक्रेन से संबंधित है, पर युद्ध बहुत दिनों से चल रहा और इस पर काफ़ी चर्चा हो चुकी है, तो उसे हम नहीं कवर करेंगे, परंतु दो सबसे प्रमुख है उन सभी चीज़ों पर हम चर्चा करेंगे। देखते हैं एक एक करके। तो आज की जो सबसे प्रमुख एडिटोरियल्स है, आप सबको पता होगा कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक समझौता हुआ है फ्री ट्रेड पार्टनर्स संबंधित। उन सब चीज़ों के बारे में ये संपादक महोदय इस पर चर्चा करते हैं कि India Australia trade pacts ratification is good but staying competitive is a critical. आप सबको पता होगा ऑस्ट्रेलिया, ये देख सकते हैं कि ये ऑस्ट्रेलिया है यहाँ पर, है ना, और हमारा भारत देश, उन दोनों के बीच में एक समझौता की बात चल रही थी काफी दिनों से, तो वहां की पार्लियामेंट ने उस पर मंजूरी दे दी है। एक एक करके हम चर्चा करेंगे इन सभी चीजों के बारे में। आपको इसमें कुछ दिख नहीं रहा होगा इसलिए हमने इसको अलग से बनाया है। तो सबसे पहले हम समझते हैं रिसेंट का मामला क्या है और इसमें इस एडिटोरियल के माध्यम से हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की जो economic cooperations and trade agreements हैं, जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं, भारत और ऑस्ट्रेलिया की इकोनॉमिक कोऑपरेशंस और ट्रेड एग्रीमेंट ये हुआ है। ये वहां की जो पार्लियामेंट है ऑस्ट्रेलिया का, उन्होंने इस पर मुहर लगा दिया। तो इसमें हम प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या पढ़ने वाले हैं, क्योंकि एडिटोरियल मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंटरनेशनल रिलेशनशिप को कवर करता है प्रॉपर तरीके से आप अगर देखें तो। इसमें हम ये पढ़ेंगे कि लोकेशंस ऑफ ऑस्ट्रेलिया और उसके neighbouring hood economic cooperation trade agreement से रिलेटेड कि इसमें क्या-क्या होगा, भारत के लिए क्यों फायदे हैं, भारत ऑस्ट्रेलिया के लिए क्या फायदा है, कितना भारत किस हद तक है ना ये आगे चलेगा। साथ में हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में भी जानेंगे कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात करेंगे, और साथ-साथ में आप CEPA और ये सप्लाई चेन रेजिलेंस और क्वाड के बारे में भी, क्योंकि भारत भी क्वाड का हिस्सा है और ऑस्ट्रेलिया भी क्वाड का हिस्सा है, है ना, तो इन सभी चीजों पर हम चर्चा करेंगे एक एक। सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि India Australia economic cooperation trade agreement क्यों है, क्या है और ये न्यूज में क्यों इतना महत्वपूर्ण है। सबसे पहले अगर हम बात करें कि हाल ही फिलहाल में हमारे देश के कॉमर्स मिनिस्टर जो है पीयूष, श्री पीयूष गोयल जी हैं, है ना, तो उन्होंने इस पर, इस ट्रेड पर उन्होंने काफी स्टेटमेंट दिया। और रिसेंटली जो है ऑस्ट्रेलिया पार्लियामेंट ने Bharat Australia economic cooperation trade agreement, जिसे आप इंडो ऑस्ट्रेलिया ECTA कहा जाता है, उस पर मंजूरी दे दी, जैसा कि हमने आपको बताया, है ना। इंडिया इस बात से एक्सपेक्ट करता है या इंडिया को लगता है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों इसके हिस्से, तो इसमें ये माना जा रहा है कि करीब करीब जो 50 बिलियंस जो है, पहले एट करेंट में देखा जाए तो इन पांच सालों में देखा गया कि भारत और ऑस्ट्रेलिया का जो व्यापार लेवल जो रहा एक्सपोर्ट इंपोर्ट का वो 31 बिलियन था, और इस ट्रेड के माध्यम से अब भारत जो है 50 बिलियन तक के इस बायलेटरल ट्रेड को बढ़ाएगा। एक्सपेक्ट कर रहा है कि भाई भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच का जो व्यापार है वो 50 बिलियन तक चला जाएगा, उसका एक्सचेंज जो भारत इंपोर्ट भी करेगा, एक्सपोर्ट भी करेगा ऑस्ट्रेलिया के साथ, ऑस्ट्रेलिया भी उसमें मदद करेगी हर तरीके से, ठीक है। तो इस पर बात की जा रही है। साथ साथ में ये भी कहा जा रहा है इंडिया की एक्सपोर्ट ड्रिवन होगी, है ना, और साथ साथ में भारत के लिए ये millions of the new job एक तरीके से कह सकते हैं क्रिएशन का केंद्र बन सकता है, लेबर इंटेंसिव सेक्टर में बढ़ावा मिल सकती है, और भारतीय छात्र जो है ऑस्ट्रेलिया में भी आपको कई हद तक उनके शिक्षा के तौर में भी काफी कुछ देखने को मिल सकता है। तो ये तो इसमें एक्सपेक्टेशंस कही जा रही है, ये न्यूज के माध्यम से ये चीजें कही जा रही है। सबसे पहले समझते हैं कि what is the Indo Australia ECTA, ये क्या है। तो ये भी एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स का मतलब होता है कि आपस में देश जो बायलेटरल समझौता करती है और समझौता करने के बाद जो है, खासकर कि ये बहुत सारे डेवलप्ड कंट्री में ये चीजें देखी गई है, समझौता करने के बाद आपस में अपना व्यापार प्रसार बढ़ाने की कोशिश करती है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट को बेहतर करने की कोशिश करती है। बहुत हद तक जो टैरिफ जो होता है एक दूसरे देश आपस में टैरिफ को भी कम कर देते हैं। तो इस आप अगर जिस एग्रीमेंट को आप देखेंगे तो इस एग्रीमेंट में एक चीज पता होगा, इस bilateral economic of the commercial relationship जो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो हुआ है, एक तरीके से फ्रेंडली कंट्री एक दोनों होते हैं। जैसे भारत और जापान के बीच के फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात कर सकते हैं, जो भी आपस के जो फ्रेंडली कंट्री हैं उन, उस, उन देशों में ऐसा किया जाता है। Agreement encompass to cooperations arose to entire gamuts of bilateral economic commerce relationship between two friendly countries. अब इसमें कहा गया कि भाई इसमें खास करके जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में जो होगा, trade in the goods rules of the origin, दूसरी बात ट्रेड इन द सर्विसेज में काफी ट्रेड, ट्रेड होगा आपका, सर्विसेज आपका टेक्निकल जो बैरियर है दोनों देशों के बीच में वो खत्म हो जाएगा ट्रेड से संबंधित। बहुत सारे ऐसी जो सैनिटरी एंड साइको सैनिटरी जो मेजरमेंट है वो देखने को मिलेगा, बहुत सारे डिस्प्यूट का सेटलमेंट होगा, movement of natural person, telecom, custom procedure, pharmaceutical corporate, इन सभी क्षेत्रों में आपस में एक, एक दूसरे के सहयोग से, एक दूसरे के एक तरीके से एग्रीमेंट के माध्यम से ये बेहतर और प्रस्पर करने की कोशिश किया जा सकता है। मीन्स में ये पॉइंट आप इस चीजों को कोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं, है ना। तो इन क्षेत्र में अभी, अभी तक जो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो चीजें देखी गई है उस पर हम थोड़ा चर्चा करते हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया ऑलमोस्ट ईसीटीए के माध्यम से ज्यादातर जो ऑल टेरिफ लाइंस हैं, है ना, जो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो टेरिफ का मामला है, टेरिफ का मतलब यहाँ पर होता है कि भाई आ, आप एक्सपोर्ट कर, मान लिया कि ऑस्ट्रेलिया से कोई सामान आ रहा है भारत के अंदर में, तो उस पर थोड़ी टेरिफ कम कर दिया गया, टैक्सेस जो होते हैं वो कम कर दिए जाते हैं, या फिर भारत जो है ऑस्ट्रेलिया में जो भेज रही है वस्तु, आ, ऑस्ट्रेलिया सरकार उस पर टैरिफ कम कर लेगी। तो यहाँ पर यह कहा गया कि India will be benefited, benefit from preferential market access, preferential market access and provided by Australia on the 100% of tariff line. So 100% tariff lines के आधार पर ही भारत जो है प्रोवाइड करेगा। एंड इसमें कौन-कौन सा क्या-क्या चीजें इंक्लूडेड है, लेबर इंटेंसिव सेक्टर इसमें होगा of the export interest to India such as a gems, जो जेम्स होंगे, ज्वेलर्स होंगे, जेम्स मतलब हीरे मोती, मोती जो होता है आपका, है ना, और टेक्सटाइल से संबंधित होगा, लेदर होगा, फुटवेयर्स होगा, फर्नीचर होगा, इन सभी में भारत को एक्सपोर्ट करने का मौका मिलेगा। भारत इन सभी चीजों में थोड़ा बेहतर है। वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए, so India will be offering to preferential access to Australian, Australia on over 70% of tariff lines. 70% के टैरिफ लाइन पर ऑस्ट्रेलिया को भी ऑफर करेगा lines of key export interest Australia which are primary to raw materials, raw materials और इंटरमीडिएट सच एज कोयल हुआ, मिनरल हुआ, ओर्स हुआ, वाइन्स हुआ, वो भारत में वो चीजें कर सके। साथ साथ में एक्सपेरिमेंट, ये एग्रीमेंट में ये भी कहा गया कि Indian graduates from STEM, Indian graduate, STEM का मतलब साइंस, टेक्नोलॉजी हुआ, इंजीनियरिंग हुआ, मैथमेटिक्स हुआ, इसमें granted to extend post study work to visa. Bharat सरकार, ये ऑस्ट्रेलिया की सरकार जो है, भारत ऑस्ट्रेलिया में ऑलरेडी जो पढ़ रहे बच्चे हैं, जो साइंस के क्षेत्र में, टेक्नोलॉजी हुआ, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स के क्षेत्र में वहां पढ़, उनके वीजा को पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए एक्सटेंड कर दिया जाएगा। जो बच्चे चाहते हैं कि वहां से पोस्ट ग्रेजुएट करें, मास्टर की डिग्री प्राप्त करें, तो उनको वीजा को एक्सटेंड किया जाएगा इस एग्रीगेट, एग्रीमेंट के माध्यम से। ये बातें कही गई है। साथ साथ में इस बात को भी हम समझेंगे कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया यहां पर have been each other to important trading partner. अभी अगर एक फैक्चुअल डेटा है जो आपके एग्जाम में आ सकता है कि अभी पिछले दिवस से अगर देखा जाए तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक बेहतर ही संबंध रहा है। ऑस्ट्रेलिया इज द सेवेंटीथ, सत्रहवां लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है भारत का। अगर वहां पर देखा जाए, भारत के बहुत सारे पार्टनर हैं, सबसे बड़ा पार्टनर भारत का देखा जाए तो प्रमुख पार्टनर हुआ चाइना हुआ, आपका ये हमारा अमेरिका हुआ, रशिया हुआ, ये सब ट्रेडिंग पार्टनर है। तो ऑस्ट्रेलिया जो है सत्रहवां सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है भारत का, और भारत जो है ऑस्ट्रेलिया के लिए नौवां लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। तो ये दोनों चीजें हैं आपस में ट्रेडिंग पार्टनर की बात कर रहे हैं। India Australia बायलेटरल ट्रेड दोनों मर्केंडाइज और सर्विसेज के माध्यम से देखा जाए तो उसकी वैल्यू 2011 तक 27.5 बिलियन डॉलर हुआ करता था, है ना, 2021 तक की बात कर रहा हूं। और इंडिया की जो मर्केंटाइज एक्सपोर्ट है जो ऑस्ट्रेलिया में जाती है 135% बिटवीन 2019 और 21 के बीच में 135% हुआ करता था। इंडिया एक्सपोर्ट कंसिस्ट प्राइमली, जो इंडिया जो एक्सपोर्ट करता है ज्यादातर देखा जाए तो ब्रॉड बेस्ड बास्केट लार्जली जैसे फिनिश्ड प्रोडक्ट है आपका, और आपका 6.9 बिलियन 2021 तक फिनिश्ड प्रोडक्ट ऑस्ट्रेलिया को भारत एक्सपोर्ट करता था। India merchandise import from Australia से इंडिया क्या इंपोर्ट करवाता है ये भी देख लीजिए, तो करीब 15.15 बिलियंस आपका 2021 तक रॉ मटेरियल, मिनरल्स हुआ, इंटरमीडिएटरी गुड्स जो है ऑस्ट्रेलिया से भारत में इंपोर्ट होता है। हालांकि यहां पर देखेंगे तो ये ट्रेड डेफिसिट वाली बातें आती है कि भाई हम ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट ज्यादा करवा रहे हैं और एक्सपोर्ट अधिक करते हैं, है ना, ये बातें देख सकते हैं। क्योंकि भाई एक्सपोर्ट भारत कितना कर रहा है ऑस्ट्रेलिया 6.9 बिलियन, और ऑस्ट्रेलिया से कितना आ रहा है भाई 15.1 बिलियन। तो यहां पर ये चीजें देख सकती है, तो भारत और भी आ, चाहिए कि भाई बेहतर करे, है ना। वहीं पर बात करते हैं कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का जो पार्टनर ट्राई आपका ट्राइलेटरल है, सप्लाई चेन रेजिलेंस हुआ इनिशिएटिव ACRI भी कहते हैं, जो agreement along with the Japan के साथ है, which seek to enhance the resilience of supply chain in the Indo Pacific region. Indo Pacific region में आपको पता होगा क्वाड भी आप जानते हैं, है ना। तो इंडो पैसिफिक रीजन में एक ट्राइलेटरल इंडिया हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, जापान के साथ सप्लाई चेन रेजिलेंस इनिशिएटिव भी है भारत के साथ जापान और इन तीनों का। साथ साथ में क्वाड की बात करते हैं तो भारत ऑस्ट्रेलिया ऑलरेडी क्वाड का ग्रुप का मेंबर है। क्वाड में आपको पता है चार देश है, इंडिया हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, जापान हुआ और यूएसए, ये चार प्रमुख देश हैं, क्वाड का हिस्सा है। तो उसमें ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया है भी आपका, है ना। तो आपका यूएसए जापान उसके साथ में है। Enhance to cooperation और development partnership to several issue of the common concern. तो ये प्रमुखतः रूप से इन इसके अंदर में जो चीजें हैं चर्चा की गई है इंडो और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। तो ये प्रमुखता रूप से था आपका इंडो ऑस्ट्रेलिया। एक तो आर्टिकल ये था आपका एडिटोरियल। दूसरा The Hindu का मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका आर्टिकल है, वो है आप कह सकते हैं असम और मेघालय के बीच में Boundary Dispute को लेकर उसकी चर्चा हम करते हैं, क्योंकि आप सबको पता होगा कि आप सबने इंटरनेशनल Boundary Dispute देखा होगा, जैसा कि भारत पाकिस्तान के साथ है, भारत चाइना के साथ है, इंटरने अंतर्राष्ट्रीय Boundary Dispute. लेकिन Northeast में मेघालय और असम के बीच में एक तरीके से कहते हैं राज्य स्तरीय बाउंड्री सीमा विवाद है यहाँ पर, और काफी दिनों से ये चल रही। हालांकि ये राष्ट्र के लिए ठीक बात नहीं है कि एक घर में आपस में दो भाइयों को झगड़ना ये अच्छी बात नहीं है, है ना। परंतु हमारे गृह मंत्रालय कहा कह रहे हैं कि भाई इस समस्या का समाधान जल्दी से जल्दी हुआ। लेकिन आजकल ये न्यूज में काफी है, क्योंकि आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि Disquiet in the North East boundary disputed between two states should be a resolve quickly. जल्दी से जल्दी ये समस्या का समाधान होना अति आवश्यक है, क्योंकि आपको पता होगा कि 22 नवंबर को पांच विलेजर जो मेघालय के थे और असम के एक फॉरेस्ट गार्ड की हत्या कर दी गई, एक दूसरे के द्वारा हत्या कर लिए गए। इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं कि ये न्यूज क्या है। ये न्यूज चर्चा में आने के पीछे कारण है, चर्चा बहुत तेजी से इसलिए हो गई कि हाल फिलहाल में 22 नवंबर की बात है। सो उस 22 नवंबर को मेघालय के पांच विलेजर, ग्रामवासी जो मेघालय के हैं, और असम फॉरेस्ट गार्ड एक हुआ करते था, ये एक दूसरे को हत्या कर दिया, है ना। Two other were seriously injured in firing, firing होना शुरू हो गई दोनों स्टेट के बीच के बाउंड्री पर, जिसके कारण से आ, पांच असम के विलेजर मारे गए और एक असम के गार्ड मारे गए और दो तीन लोग घायल हो गए। ऐसा ये कहा गया कि भाई असम वाले, असम का फॉरेस्ट गार्ड ये कह रहा था कि अपनी सुरक्षा के लिए उसने फायरिंग करना शुरू कर दिया। तो ये न्यूज में बहुत तेजी से आ गया। असम के सरकार ने कहा कि incidents happened after the forest guard try to intercept a truck smuggling illegal timber. Truck illegal timber का, इलीगल टिम्बर का स्मगलिंग हो रहा था, उस स्मगलिंग को रोकने की कोशिश कर रहा था और इसी रोकने की कोशिश के दौरान में गार्ड पर हमला हुआ और गार्ड ने फायरिंग करने पर मजबूर हुआ, जिसके कारण से पांच ग्रामवासी जो मेघालय के थे वो मारे गए, है ना। तो कहा कि when truck was stopped the forest personnel war, है ना, personnel was the gheraoed by the unknown miscreant. इस तरीके की सिचुएशन वहां पर उत्पन्न हुई। तो मेघालय के जो चीफ मिनिस्टर थे उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, ट्विटर पर उन्होंने कहा कि असम पुलिस जो है, असम फॉरेस्ट गार्ड उस मेघालय की टेरिटरी में इंटर करता है और उनको फायरिंग करने के लिए प्रोवोक कर दिया और उसने फायरिंग कर दिया। ये बात ये कहा गया। ये सब कहानी चलती रहेगी, उसकी बात नहीं है। अब सवाल ये पर है कि मेन तो सवाल है कि असम में जो और मेघालय के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट है उसको कैसे समाधान किया जाए, क्योंकि मामला आज का नहीं है। ये असम और मेघालय के बीच में आप कहेंगे तो आठ सौ चौरासी किलोमीटर के आसपास वो देश, वो दोनों राज्य आपस में बाउंड्री शेयर करते हैं, आठ सौ चौरासी किलोमीटर। और करीब करीब असम में ये बारह ऐसे क्षेत्र हैं जिस पर ये समस्या, ये डिस्प्यूट आपको ऑलवेज क्रिएट होता है। हालांकि इसमें छह ऐसे हैं उनको रिजॉल्व हो चुका है। तो यहां पर आप देखेंगे कि ये आपका राय वो ही है और करवी एंग्लो वो है आपका, इन सारे डिस्प्यूटेड इलाका है। यहाँ पर, यहाँ पर डिस्प्यूट है, यहाँ पर डिस्प्यूट है, इधर डिस्प्यूट है, ये सारे डिस्प्यूट है। और एक कह सकते हैं Assam Meghalaya have a long standing dispute to बारह स्ट्रेच, बारह ऐसे जगह हैं जहां पर ये डिस्प्यूट क्रिएट होता है। आठ सौ चौरासी किलोमीटर की बाउंड्री शेयर करता है। ये बारह जो जगह है अपर वाले क्षेत्र हैं, खास करके देखा जाए टरबारी हुआ, गजंग हुआ, ये, ये आपका रिजर्व फॉरेस्ट, हाँ ये आपका हाहिम हुआ, लैंगपिन हुआ, ये सारे मुख्य रूप से बारह जो है ऐसे क्षेत्र हैं जिस पर ये डिस्प्यूट है असम और मेघालय के बीच में। कहानी शुरू होती है हिस्ट्री को अगर देखें ब्रिटिश के दौरान में, जब अंग्रेज भारत में हुआ करते थे उस वक्त Assam-Meghalaya और ये सारा क्षेत्र आपस में अनडिवाइडेड था। मतलब कह सकते हैं कि उस वक्त जो नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम सब असम का हिस्सा हुआ करता था, असम को ही कंसीडर किया जाता था। ये सारे अनडिवाइडेड क्षेत्र में सब लोग नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम सब उसी का हिस्सा हुआ करता। उन्नीस सौ बहत्तर में मेघालय जो है कर्व्ड किया गया, उसको हटाया गया, मेघालय अपना स्टेट बनता है, है ना, बाउंड्रीज उस समय क्रिएट किए जाते हैं। तो असम, वहां पर एक एक्ट आता है असम रीऑर्गेनाइजेशन और मेघालय नाइनटीन एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर, Assam-Meghalaya एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर, है ना, असम रीऑर्गेनाइजेशन मेघालय एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर। लेकिन क्या होता है कि but has held to different interpretations of the bond border system. वहां पर ये तो हुआ उन्नीस सौ बहत्तर, ये असम रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया, मेघालय को अलग हो गया, लेकिन इसके बावजूद भी इंटरप्रिटेशंस जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वहां पर देखने को मिले। दो हज़ार ग्यारह में क्या हुआ, मेघालय गवर्नमेंट हैड ए आइडेंटिफाई कि बारह एरिया जो ऐसे हैं असम के साथ जो डिफरेंट, वहां पर कहीं ना कहीं सत्ताईस सौ स्क्वायर किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली जो है अभी भी वो डिटरमाइंड नहीं है, अभी भी ये क्लियर नहीं है कि हिस्सा ये असम का होना चाहिए या मेघालय का होना चाहिए। हालांकि इस पर केंद्र सरकार को सोचने की जरूरत है कि जल्द से जल्द इस समस्या का समाधान किया जाए। केंद्र सरकार कभी-कभी यह स्टेप नहीं लेती है क्योंकि उन्हें ये ना लगे कि भाई अगर मान लिया कि इस प्रकार के मुद्दे का समाधान लेकर आई और अगर यूनी अगर कह सकते हैं कि लिटरल हुआ, अगर एक तरफ अगर चला, अब मान लिया कि मेघालय का कुछ हिस्सा असम को दे दिया गया, असम को मेघालय का दे दिया गया। तो ऐसी स्थिति में बायस्ड होने का आरोप लगाया जा सकता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है कहती कि भाई आपस में दोनों बैठो और दोनों बैठकर ये मामला सुलह करो, है ना। पर ये बातें होनी चाहिए भाई इस तरीके की स्थिति भारत के अंदर में उत्पन्न नहीं होना चाहिए, अपने राज्यों में आपस में फाइट हो और बाउंड्री को लेकर भी भाई पूरी भारत एक है, यहां रहो या वहां रहो क्या फर्क पड़ता है भाई, फर्क तो नहीं पड़ना चाहिए और जल्द से जल्द इस समस्या का समाधान होना चाहिए, गवर्नमेंट को सामने आना चाहिए इस चीजों को लेकर। हालांकि कमेटी बहुत सारे चीज बनाए गए हैं इस चीज को लेकर। तो ये समस्या उस वक्त का है। मेजर पॉइंट कंसर्न था कि ये जो असम और मेघालय के बीच की कुछ डिस्ट्रिक्ट है, जैसे लैंग लैंगफिन हुआ, वेस्ट गारो हिल्स का बॉर्डरिंग, या कामरूप हुआ, असम के जो जिला है कामरूप, ये दोनों के बीच में ज्यादातर देखने को मिला। Langpih was a part of Kamrup district during the British colony. British colony period के द्वारा जो लैंगपी है, है ना, जो लैंगपी आप कह सकते हैं कि जो मेघालय का हिस्सा है, वो उस वक्त ब्रिटिश कॉलोनी पीरियड के दौरान जो है वो आपका ये कैम्ब्रिज जो असम का जो जिला है उसका हिस्सा हुआ करता था, है ना। और it become to the part of Garo hills and Meghalaya, है ना। अब Assam consider is a part of the Mihir जो हिल्स है असम का हिस्सा है। मेघालय इस बात पर क्वेश्चन किया कि जो ब्लॉक वन है, ब्लॉक सेकंड जो है मिहिर हिल वाला हिस्सा, ये सारा असम का है। मेघालय कहता है कि ये पार्ट जो है ईस्टर्न वाइल वाला यूनाइटेड काशी और जयंतिया जो हिल है ये पार्ट है। तो ये आपस में ये दूसरे पर करें कि भाई ये हिस्सा मेरा है, ये तेरा है, भाई अलग अलग देश तो है नहीं। हालांकि कोशिश की गई कि समस्या का समाधान किया जाए। उन्नीस सौ पचासी में ये मामला सामने आता है। असम के चीफ मिनिस्टर और मेघालय के चीफ मिनिस्टर जो है दोनों ऑफिशियली कमेटी बनाते हैं और कमेटी बनाने के बाद जो है कॉन्स्टिट्यूशंस के माध्यम से ये सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं। और उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ भारत हुआ करते थे Y B Chandrachud. Y former chief justice Bharat के वाई बी चंद्रचूड़ थे। ये दोनों के समस्या का समाधान को करने की कोशिश किए, परंतु सॉल्यूशन वहां पर नहीं आया, वो क्लियर नहीं हुआ। और दोनों राज्य की सरकार जो है बारह डिस्प्यूट में से छह पर उन्होंने पहली बार में ये रिजोल्यूशंस प्राप्त किया, मतलब वो हल समाधान किया। लेकिन आज भी छह ऐसे हिस्से हैं जो अभी तक भी वो समस्या बना हुआ ही है, है ना, समस्या का समाधान अभी तक भी नहीं हो पाया है। फाइनल रिकमेंडेशंस किया गया, आप देख सकते हैं इस चीजों में कि भाई a final set of the recommendations were made to jointly. यहां पर देखा गया कि out of the 36.79 square kilometre disputed area taken up to the settlement in the first phase, Assam would get to the full control of 18.6 kilometre और मेघालय ऑफ 18.33 स्क्वायर किलोमीटर पर इन दोनों में हाफ हाफ करके उनको दिया गया। मार्च 2022 में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किए गए इन दोनों रिकमेंडेशंस के बेस पर। और सेकेंड राउंड में डिस्कशन हुआ कि ये जो छह फेजेस हैं उनको और नवंबर 22 तक, इस 2022 के आखिरी नवंबर तक इस समस्या का समाधान कर दिया जाएगा। ऐसी इन सभी चीजों पर चर्चा की गई और आई होप देखिए कि ये समस्या का समाधान हो जाए तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि अपने ही राज्य में इस तरीके की स्थिति उत्पन्न होना जो है अच्छी बात नहीं है, है ना। तो ये था आज का जो एडिटोरियल्स संपादिका जो The Hindu का सबसे प्रमुख था। इसमें कई प्रश्न बन सकते हैं, ध्यान से इस वीडियो को देखिए और समझिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से दूसरे वीडियो में दूसरे दिन। So thank you very much, आज के लिए नमस्कार।